नमस्कार। 22 July हो चुकी है और 22 July के Current Affairs की वीडियो की शुरुआत हम करने जा रहे हैं। एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने प्रश्नों को इस तरह से शामिल किया है कि चाहे आपका एसएससी लेवल हो, यूपीएससी लेवल हो, कोई भी लेवल हो, सभी लेवल की Current Affairs के क्वेश्चन मैंने यहाँ पे वीडियो में शामिल किए हैं और वीडियो के प्रश्न से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण जानकारी भी मैं आपको बताऊँगा, इसलिए वीडियो को बड़े ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहता हूँ कि वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर कर दीजिए ताकि अन्य लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। और वीडियो को शुरू करने से पहले एक और रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हमारा भी हौसला बढ़े, आपके लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है। और वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने पर आपको हमारे STUDY Checker current affairs का पीडीएफ तो मिल ही जाएगा, साथ ही साथ आज की टॉप ट्वेंटी Current Affairs का हैंड रिटन पीडीएफ भी मिल जाएगा। और, और, और अगर आप एसएससी यूपीएससी संबंधित तैयारी करते हैं तो उससे संबंधित अन्य महत्वपूर्ण पीडीएफ जैसे hand written notes, test series भी आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगी, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न के साथ। तो आज का पहला प्रश्न है, डोर स्टेप राशन डिलीवरी योजना की मंजूरी दी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दिल्ली। दिल्ली ने डोर स्टेप राशन डिलीवरी योजना को मंजूरी दी है। ये देखिए नक्शे में आप देख रहे हैं, ये है दिल्ली, और दिल्ली ने जो डोर स्टेप राशन डिलीवरी योजना को मंजूरी दी है उस योजना का नाम है मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना। मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना इस योजना का नाम है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जिस दिन मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना की शुरुआत होगी उसी दिन दिल्ली सरकार केंद्र सरकार की एक और योजना को दिल्ली में लागू कर देगी, जिसका नाम है one nation one ration card. One nation one ration card केंद्र सरकार की एक योजना है जिसके तहत एक राष्ट्र एक राशन, यानी कि अपने राशन कार्ड से राष्ट्र के किसी भी दुकान से जाके व्यक्ति राशन ले सकता है। इसके अलावा जो मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना दिल्ली सरकार ने शुरू की है वो अभी सिर्फ इसकी घोषणा की गई है, इसे लागू करने में लगभग सात माह का समय लग जाएगा, जिसके तहत के दिल्ली सरकार घर घर जाके राशन के पैकेट पहुंचाएगी और व्यक्ति के लिए ऑप्शन रखा है, अगर वो होम डिलीवरी नहीं चाहता है तो दुकान पर जाकर भी अपना राशन ले सकता है। लेकिन यहाँ पे एक कंडीशंस लगाई है दिल्ली सरकार द्वारा, अगर व्यक्ति दुकान पर जाके अपना राशन लेता है तो उसे गेहूँ मिलेगा, जबकि होम डिलीवरी लेता है तो उसे पिसा हुआ आटा मिलेगा, यानी कि गेहूँ की जगह उसे गेहूँ को पिसा कर दिल्ली सरकार आटे का पैकेट देगी, चीनी और चावल का पैकेट भी देगी। दिल्ली सरकार ने ये योजना शुरू की है। इसके अलावा मैं अगर दिल्ली की बात करूं तो दिल्ली में एक थाना है जिसका नाम है रोहिणी नॉर्थ थाना। क्या नाम है? रोहिणी नॉर्थ थाना। तो रोहिणी नॉर्थ थाने में एक महिला सिपाही हैं जिनका नाम है हेमा। तो हेमा दिल्ली की ऐसी पहली महिला सिपाही बन गई हैं जिन्होंने प्लाज्मा डोनेट किया है। दिल्ली सरकार ने देश का सबसे पहला प्लाज्मा बैंक अपने यहाँ स्थापित किया था, जिसमें पहली महिला सिपाही हेमा ने प्लाज्मा डोनेट किया है। तो वहीं दिल्ली सरकार एक सर्वेक्षण भी चला रही है जिसका नाम है स्वच्छता सर्वेक्षण 2021, जिसके तहत दिल्ली की स्वच्छता और गंदगी के बारे में लोगों से पूछा जाएगा और ये पता लगाया जाएगा कि कितने परसेंट लोग दिल्ली को स्वच्छ मानते हैं और दिल्ली में स्वच्छता की क्या-क्या कमी है। तो पहली महिला कौन सी बनी है प्लाज्मा डोनेट करने की? पहली महिला सिपाही बनी है हेमा, जो कि रोहिणी नॉर्थ थाने में तैनात हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के नए निजी सचिव नियुक्त हुए हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पी प्रणब सिद्धार्थ। पी प्रणब सिद्धार्थ राष्ट्रपति के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं। इन्होंने जो स्थान लिया है वो विक्रम सिंह का लिया है। पी प्रणब सिद्धार्थ से पहले जो राष्ट्रपति के निजी सचिव थे वो कौन थे? विक्रम सिंह थे। अब कौन हो गए हैं? अब हो गए हैं पी प्रणब सिद्धार्थ। तो राष्ट्रपति के जो नए निजी सचिव हुए हैं नियुक्त, वो हैं पी प्रणब सिद्धार्थ। आप फोटो में देख पा रहे हैं कि पी प्रणब सिद्धार्थ का ये फोटो है और इससे पहले ये स्पेशल ड्यूटी अधिकारी के रूप में सेवारत थे और अब विक्रम सिंह की जगह लेंगे। और अब विक्रम सिंह को कहाँ भेज दिया गया है? विक्रम सिंह को भेज दिया गया है शिपिंग मंत्रालय में संयुक्त सचिव बनाकर। समझ में आया? विक्रम सिंह को कहाँ भेजा है? शिपिंग मंत्रालय में संयुक्त सचिव बनाकर। कमेंट करते रहिए, लाइक कीजिए और अपने ऑप्शंस का कमेंट करते रहिएगा। तो विक्रम सिंह को अब भेज दिया गया है शिपिंग मंत्रालय में संयुक्त सचिव बना के। तो वहीं पी प्रवीण सिद्धार्थ को बनाया गया है राष्ट्रपति का निजी सचिव। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, यूरोपीय संघ कोरोना वायरस रिकवरी पैकेज के लिए कितने रुपए का कोष जुटाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 750 अरब रुपए का कोष जुटाएगा। कितने रुपए का? 750 अरब रुपए का कोष जुटाएगा, जो कि 750 यूरोपियन रुपया होगा, यूरो होगा। तो 750 अरब यूरो का कोष जुटाएगा यूरोपियन संघ। यूरोपियन संघ में कुल 27 देश होते हैं, तो ये सत्ताईसों देश मिलकर 750 अरब यूरो का फंड जुटाएंगे, जो कि रिकवरी पैकेज के लिए होगा। और ये कितना फंड जुटाया जाएगा इसके लिए यूरोपियन संघ की 90 घंटे तक की बैठक चली है। कितने घंटे की बैठक चली है? 90 घंटे की। 90 घंटे की बैठक के बाद ये तय हो पाया है कि यूरोपीय संघ, जिसमें 27 देश शामिल हैं, वो कोरोना वायरस रिकवरी पैकेज के लिए 750 अरब यूरो का फंड जुटाएंगे, जो कि अब यूरोपीय संघ में कितने देश हैं? तो यूरोपियन संघ देश में जो देश हैं वो 27 हैं। कितने हैं? 27। अब यूरोपियन संघ की स्थापना कब हुई थी? तो स्थापना हुई थी 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को, जो कि नीदरलैंड के मास्ट्रिक्ट शहर में हुई थी। और यूरोपियन संघ के मुख्यालय की बात करें तो यूरोपियन शहर का मुख्यालय कहाँ है? ब्रसेल्स में है, जो कि बेल्जियम में है। और यूरोपियन काउंसिल के अध्यक्ष इस समय कौन है? तो यूरोपीय काउंसिल के अध्यक्ष इस समय चार्ल्स माइकन हैं।
और ये जो 750 अरब यूरो, यानी कि अगर भारतीय रुपयों में बात की जाए तो चौंसठ हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये बनते हैं। कितने रुपए बनते हैं? चौंसठ हज़ार एक सौ पंद्रह अरब रुपए का जो कोष जुटाया जाएगा वो दुनिया भर में कोरोना वायरस से जितना भी आर्थिक आर्थिक नुकसान हुआ है उससे उबरने के लिए यूरोपियन संघ अनुदान देगा या फिर कर्ज देगा। तो इस पैसे का क्या किया जाएगा? कोरोना वायरस के चलते जो आर्थिक नुकसान हुआ है उससे देशों को उबरने के लिए अनुदान अथवा कर्ज के रूप में दिया जाएगा। और मैं फिर से बता रहा हूँ, यूरोपियन संघ में कुल टोटल 27 देश होते हैं और 90 घंटे तक ये बैठक चली थी। ये दूसरी सबसे लंबी बैठक थी यूरोपियन संघ की, क्योंकि इससे पहले 2000 में, सन 2000 में फ्रांस के नाइस शहर में बैठक चली थी यूरोपियन संघ की, जो कि लगभग पाँच दिन चली थी। और जो अब फंड की जो बैठक चली है वो नब्बे घंटे चली है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, हाल ही में लालजी टंडन का निधन हुआ है, वो किस राज्य के राज्यपाल थे? तो इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के राज्यपाल थे लालजी टंडन। ये रहा मध्य प्रदेश, आप नक्शे में देख पा रहे होंगे चित्र में, ये मध्य प्रदेश है। यहाँ पे लालजी टंडन इस राज्य के राज्यपाल थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। और लालजी टंडन की जगह उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था। तो इस समय जो मध्य प्रदेश के राज्यपाल का कार्यभार देख रही हैं वो कौन है? वो हैं आनंदीबेन पटेल। लालजी टंडन का हाल ही में निधन हो गया है। अगर हम लालजी की टंडन के बारे में बात करें तो लालजी टंडन का जो जन्म हुआ था वो 12 अप्रैल 1935 को हुआ था और 1960 से इन्होंने राजनीति में कदम रखा था, लेकिन 2009 में ये लखनऊ लोकसभा से सांसद चुने गए थे। अब मध्य प्रदेश का जो अतिरिक्त प्रभार है राज्यपाल का वो कौन संभाल रही हैं? तो वो संभाल रही हैं उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, सुसाइड और मर्डर में मुख्य भूमिका निभाएंगे तो कौन निभाएंगे? वो निभाएंगे सचिन तिवारी। सचिन तिवारी कौन है? सचिन तिवारी एक टिकटॉक स्टार हैं। जब सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया था तो सचिन तिवारी टिकटॉक पर काफ़ी वायरल हुए थे, क्योंकि सचिन तिवारी की शक्ल सुशांत सिंह राजपूत से मिलती जुलती है। उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत के सुसाइड के बाद इन्होंने टिकटॉक पर सुशांत की स्टाइल में, सुशांत की बोलचाल में अपने वीडियो डालना प्रारंभ किया था, जो कि काफ़ी वायरल हुए थे और हम शकल होने के कारण भी इनको उन वीडियोज में फ़ायदा मिला। और अब एक फिल्म बनाई जा रही है सुशांत की ज़िंदगी के ऊपर, जिसका नाम है सुसाइड और मर्डर। उसमें सचिन तिवारी मुख्य भूमिका निभाएंगे। अब उस टिकटॉक की अगर हम बात करें तो टिकटॉक को बैन कर दिया गया है भारत में। और एक और खबर ये है कि बीगो वीडियो को पाकिस्तान में भी अब बैन कर दिया गया है। किसे बैन कर दिया गया है? बीगो वीडियो को पाकिस्तान में बैन कर दिया गया है। और पाकिस्तान ने टिकटॉक को भी चेतावनी दे दी है कि अगर किसी भी प्रकार का गलत कंटेंट आया तो पाकिस्तान में टिकटॉक को बैन कर दिया जाएगा। वहीं भारतीय आर्मी ने फेसबुक सहित नवासी ऐपों को बैन कर दिया है। टोटल कितने ऐपों को भारतीय आर्मी ने बैन किया है? नवासी ऐप को बैन किया है। तो वहीं जो सुशांत सिंह की लाइफ पे जो फिल्म बन रही है सुसाइड और मर्डर, उसका निर्देशन समिक मौलिक कर रहे हैं, जो कि 26 जनवरी 2021 को सूरत में रिलीज होगी। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, अमेजन मीट शुरू की है, तो इसको शुरू किया है रितेश देशमुख और जेनेलिया ने, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, ए और बी उपयुक्त दोनों, क्योंकि अमेजन मीट जो शुरू किया है वो जेनेलिया और रितेश देशमुख ने शुरू किया है, जो कि दोनों ही कपल्स हैं ये। और इसके लिए इन्होंने अमेरिका की एक कंपनी है वैश्विक सामग्री निर्माता आर्चर डेनियल मिडलैंड, इस कंपनी के साथ साझेदारी की है। तो वही भारत की एक गैर लाभकारी संस्था है गुड फूड्स इंस्टीट्यूट, इसके साथ भी जेनेलिया और रितेश देशमुख ने साझेदारी की है। और ये जो अमेजन मीट कंपनी है कबाब, बिरयानी और करी के साथ साथ कई उत्पादों को लॉन्च कर सकती है। गुड फूड इंस्टीट्यूट इंडिया के प्रबंध निदेशक की बात करूं तो वरुण देशपांडे हैं। और जो अमेजन मीट शुरू की गई है ये प्रमुख रूप से मीट बाजार के लिए शुरू की गई है और इसके लिए जो साझेदार हैं वो कौन है? अमेरिका स्थित वैश्विक सामग्री निर्माता आर्चर डैनियल मिडलैंड, जबकि भारत की गैर लाभकारी संस्था गुड फूड्स इंस्टीट्यूट भी इसकी साझेदार है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, जोरम मेगा फूड पार्क कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा मिजोरम। मिजोरम में Zoram mega food park launch किया गया है। इससे पहले 18 अन्य मेगा फूड पार्क परियोजनाओं पर काम चल रहा है। मेगा फूड पार्क के लिए भारत सरकार की तरफ से 50 करोड़ रुपए का वित्तीय सहायता प्रदान किया जाता है और अभी हाल ही में मिजोरम में जोरम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया गया है। इसका उद्घाटन किसने किया है, इसकी अगर हम बात करें तो इसका उद्घाटन किया है केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने इसका उद्घाटन किया है। और इस फूड पार्क के जरिए लगभग पच्चीस हजार किसानों को फायदा पहुंचाने का उद्देश्य है, जिसमें लगभग ढाई सौ करोड़ रुपए का निवेश होगा। विभिन्न राज्यों में 18 मेगा फूड पार्क योजनाओं पर काम चल रहा है, जबकि 19 मेगा फूड पार्क पहले ही शुरू हो चुके हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, रक्षा मंत्रालय ने बारूदी सुरंग हटाने की उपकरणों की खरीद के लिए किसके साथ करार किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा B E M L. B E M L के साथ रक्षा मंत्रालय ने बारूदी सुरंग हटाने वाले उपकरणों की खरीद के लिए करार किया है। रक्षा मंत्रालय जो बी ई एम एल है उसका नाम है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। तो भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के साथ रक्षा मंत्रालय ने करार किया है उपकरण खरीदने के लिए। और ये उपकरण किसके लिए खरीदे जा रहे हैं? तो ये उपकरण खरीदे जा रहे हैं टैंक टी नब्बे एस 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 के लिए। किसके लिए? टैंक टी नब्बे एस एस के के लिए, जो कि बारूदी सुरंग हटाने के काम आएंगे। तो बारूदी सुरंग हटाने वाले कुल 1512 उपकरणों की खरीद की मंजूरी दी जा रही है और इसकी जो अनुमानित लागत है वो लगभग पाँच सौ सत्तावन करोड़ रुपए में इस योजना को मंजूरी दी गई है और एक करार 2027 तक पूरा होना है। लेकिन इसकी शर्त है, इसकी शर्त ये है कि इस उपकरणों में 50% पार्ट भारत निर्मित होंगे ताकि आत्मनिर्भर भारत योजना को और प्रभावी बनाया जा सके। तो वहीं इससे पहले रक्षा मंत्रालय ने सैन्य बलों को 300 करोड़ रुपए तक की तत्कालिक सैन्य सामग्री खरीदने की मंजूरी भी दी थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, सूरज कदे मर्दा नहीं पुस्तक किसने लिखी है? तो सूरज कदे मर्दा नहीं पुस्तक लिखी है बलदेव सिंह ने। बलदेव सिंह ने पुस्तक भारतीय क्रांतिकारी ऊधम सिंह के ऊपर लिखी है, सूरज करे मर्दा नहीं। तो सूरज कदे मर्दा नहीं पुस्तक को बलदेव सिंह ने लिखा है और बलदेव सिंह भारतीय साहित्य अकादमी से पुरस्कृत रह चुके हैं, जिनका पूरा नाम है बलदेव सिंह सदा करडम। इन्होंने पुस्तक स्वतंत्रता सेनानी ऊधम सिंह के ऊपर लिखी है, जिसे प्रकाशित किया जाएगा यूनी स्टार्स द्वारा और इसे लॉन्च कब किया जाएगा? 31 जुलाई 2020 को। 31 जुलाई 2020 ऊधम सिंह की 80वीं पुण्यतिथि भी है, इसलिए 31 जुलाई 2020 को इस पुस्तक को लॉन्च किया जाएगा। इससे पहले बलदेव सिंह सदाकरडम को साल 2011 में उनके उपन्यास दहवान दिल्ली दे किंगरे के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। किसके लिए दिया गया था? दहवान दिल्ली दे किंगरे। इसके अलावा इनका एक और उपन्यास है सूरज दी आंख, तो सूरज दी आंख में इन्हें डहन पुरस्कार दिया गया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, बजाज फाइनेंस के चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर होगा संजीव बजाज। संजीव बजाज बजाज फाइनेंस के चेयरमैन बने हैं। वहीं हाल ही में Roshni Nadar Malhotra H C L tech की चेयरमैन बनी थी। एच सी एल टेक में इन्होंने अपने पिता शिव नाडर का स्थान लिया था। वही जमनालाल बजाज बजाज फाइनेंस के संस्थापक थे और राहुल बजाज ने अभी बजाज फाइनेंस से इस्तीफा दिया है। तो राहुल बजाज के पुत्र हैं संजीव बजाज, जो कि बजाज फाइनेंस के अब चेयरमैन बनेंगे। चेयरमैन राहुल बजाज की बात करूं तो वो उन्नीस सौ सतासी से ही इस कंपनी का संचालन कर रहे थे, लेकिन अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया है, जो कि सक्सेशन योजना के तहत है। 31 जुलाई 2020 को वो अपने पद को छोड़ देंगे। उसके बाद 1 अगस्त को संजीव बजाज बजाज फाइनेंस का पद संभाल लेंगे।
अगर मैं राहुल बजाज की बात करूं तो राहुल बजाज पद्म विभूषण से, माफ़ी चाहूँगा, पद्म भूषण से सम्मानित हैं। पद्म भूषण, पद्म विभूषण से सम्मानित नहीं है, पद्म भूषण से सम्मानित हैं। और ये 2006 से 2010 तक राज्यसभा के लिए सदस्य भी रहे थे। राहुल बजाज कौन से पुरस्कार से सम्मानित हैं? पद्म भूषण। इसके अलावा बजाज फाइनेंस हाउसिंग ने हाल ही में एक ई होम लोन सुविधा भी शुरू की थी। कौन सी सुविधा शुरू की थी? ई होम लोन सुविधा शुरू की थी। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। डेंगू विरोधी अभियान कहाँ शुरू हुआ है? तो इसकी शुरुआत हुई है उत्तराखंड में। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने डेंगू विरोधी अभियान की शुरुआत की है और अपने राज्यवासियों से अपील की है कि वो प्रत्येक रविवार को पंद्रह मिनट का समय दें डेंगू स्वच्छता के लिए और अपने घर में स्वच्छ स्वच्छता रखें, अपने आसपास स्वच्छता रखें, गंदे पानी को इकट्ठा ना होने दें, कूलर टायर आदि के पानी को बदलते रहें। और इसके लिए विभिन्न प्रकार के टीवी एड्स भी चलाए जाएंगे और कई प्रकार के टीवी एड भी चल रहे हैं डेंगू की रोकथाम के लिए और भारत में भी चल रहे हैं। लेकिन अब उत्तराखंड सरकार ने डेंगू विरोधी अभियान की शुरुआत की है। वहाँ के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने अपने राज्यवासियों से अपील की है कि वो स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें और डेंगू को पनपने ना दें। तो ये थी आज की Current Affairs. मुझे उम्मीद है आपको ये Current Affairs पसंद आई होगी। Thanks for watching. Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में कल फिर से सुबह सात बजे। तैयार रहिएगा, बिल्कुल नहीं भूलिएगा लाइव आना। तब तक के लिए धन्यवाद।